Chaudhary Charan Singh agriculture university Hisar एक नया परीक्षण करने जा रही है। जी हाँ, बैंगनी, नीले और काले रंग का गेहूँ पैदा करेगा HAU. ये एक बड़ी खबर है। अब आपके लिए गेहूँ की चपाती महज खाने की चीज़ नहीं होगी, बल्कि यह दवाओं का काम भी करेगी। सामान्य लोग ही नहीं बल्कि घरों में कैंसर या शुगर के मरीज दोनों के लिए गेहूँ की चपाती लाभकारी रहेगी। हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय बैंगनी, नीले और काले रंग का गेहूँ उगाने जा रहा है। इन रंगों में ही गेहूँ की औषधीय क्षमता का राज छिपा हुआ है। इस गेहूँ की खोज मोहाली के national agri food biotechnology institute की गेहूँ विज्ञानी डॉक्टर मोनिका गर्ग ने की है। यह गेहूँ लोगों तक पहुँच सके इसके लिए HAU से कुलपति प्रोफेसर के पी सिंह के निर्देशन में director research doctor S K Sehrawat ने national agri food biotechnology institute के अधिकारियों के साथ अनुबंध किया है। इसके तहत रंग बिरंगे गेहूँ को HAU में इस बार बोया भी गया है। शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालने का काम करता है एथोनाइसिस पिगमेंटेशन। रंगीन गेहूँ पर काम कर रहे HAU के गेहूँ विज्ञानी डॉक्टर ओपी बिश्नोई बताते हैं कि बैंगनी, नीले और काले रंग के गेहूँ में एंथोसायनिन पिगमेंटेशन पाया जाता है। यह तत्व शरीर से विषैले पदार्थ को बाहर निकालने का काम करता है। यह रंगीन फल जैसे ब्लैकबेरी, जामुन, काले अंगूरों में पाया जाता है। इसके साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी हैं। सामान्य गेहूँ 50 से 60 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की उपज देते हैं, मगर ये गेहूँ 30 से 32 क्विंटल प्रति हेक्टेयर ही होती है। इसलिए HAU के गेहूँ विज्ञानी मोहाली की गेहूँ विज्ञानी के साथ मिलकर इन गेहूँ से ऐसे बीज विकसित करेंगे जिससे 30 क्विंटल से बढ़ाकर उत्पादन 45 से 50 क्विंटल तक पहुँच जाए। काले रंग के गेहूँ का बीज कुछ क्षेत्रों में किसान उगा भी रहे हैं, मगर यह अधिक चलन में नहीं है। डॉक्टर बिश्नोई बताते हैं कि बैंगनी, नीले व काले रंग के गेहूँ में 40 से 140 पीपीएम एंथोसायनिन तत्व पाए जाते हैं, जो शरीर से विषैले पदार्थ बाहर निकालने की वजह से इस गेहूँ के आटे से बनी चपाती कैंसर, शुगर, कार्डियोलॉजिकल व अन्य डिसऑर्डर में मरीजों के लिए काफ़ी लाभदायक है। इसके साथ ही अगर सरकारी राशन में गेहूँ को रंगीन गेहूँ से बना आटा दिया जाए तो कुपोषण की समस्या को दूर किया जा सकता है। इस तरह से अब HAU जल्द ही बैंगनी, नीले और काले रंग का गेहूँ पैदा करने जा रहा है।